नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने Ruchi Dharman Pathshala में। बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी की तैयारी बहुत अच्छी चल रही हो। इस तैयारी के दौरान आपने एक चीज पाई होगी कि जीआई टैग और ओडीओपी में बहुत कंफ्यूजन हो रहा है कि कौन से जिले का कौन सा जीआई टैग है और कौन सा एक जिला एक उत्पाद है। स्पेशली जब प्रश्न बनता है कि जैसे उदाहरण के लिए अशोकनगर का निम्नलिखित में से एक जिला एक उत्पाद में कौन सी चीज को शामिल किया गया, चंदेरी साड़ी को या कुछ और को, तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं, यार चंदेरी साड़ी तो जीआई टैग में शामिल है, एक जिला एक उत्पाद में है कि नहीं है, है ना। जैसे अनूपपुर है तो अनूपपुर कोदो कुटकी जो है वो एक जिला एक उत्पाद में शामिल है कि जीआई टैग में है। तो चलिए वो कंफ्यूजन को दूर करते हैं। सबसे पहले तो क्विकली मैं आपको बता दूं कि जीआई टैग जो होता है वो ऐसी चीज के लिए प्रदान किया जाता है। 1999 के लिए एक अधि 1999 का एक अधिनियम बनाया गया था जिसके तहत ये प्रदान किया जाता है। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अंतर्गत ये दिए जाते हैं। ये आपको भौगोलिक उत्पत्ति बताते हैं कि कौन सी चीज की उत्पत्ति किस भौगोलिक एरिया से हुई थी। जब इसमें बहुत सारे मानकों पर ये प्रोडक्ट जो होता है, अनुसंधान पर, रिसर्च पर, मानक पर, आप उसके लिए बहुत सारे साक्ष्य बताते हैं कि देखो ये प्रूफ है कि ये हमारे जिले का ही उत्पाद है, ठीक है, यह हमारे इस भौगोलिक क्षेत्र का ही उत्पाद है, तब जाकर इसको जीआई टैग प्रदान किया जाता है एक बहुत लंबी प्रोसेस के बाद में। ओडीओपी क्या होता है? एक जिला एक उत्पाद। तो एक शब्द में बस समझिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय और भारत या घरेलू लेवल पर औद्योगिक प्रतिस्पर्धा या सकारात्मक औद्योगिक प्रतिस्पर्धा बढ़ाने के लिए, ताकि हर राज्य, मतलब राज्य में हर जिला जो है एक औद्योगिक हब के रूप में बनकर तैयार हो जाए, ठीक है, जिससे वहां के स्थानीय लोग के साथ साथ किसानों को भी फायदा मिलेगा। तो उसके लिए हमने क्या किया, हर जिला में एक पर्टिकुलर वहां के किसी प्रोडक्ट को उसके विशेष उत्पाद के रूप में क्या कर दिया, निर्धारित कर दिया। इस प्रकार मध्य प्रदेश में कुल कितने जिले हैं? 55 जिले। लेकिन जब बनाया गया था एक जिला एक उत्पाद, तब तात्कालिक समय में 52 जिले थे। उन 52 जिले में हमने 38 उत्पादों को इन 52 जिले के एक जिला एक उत्पाद में शामिल किया। अच्छा, प्रश्न ये उठता है कि मैडम 52 जिले तो 52 जिले के कुल 52 उत्पाद होना चाहिए, 38 क्यों? और प्रश्न 38 बनेगा, याद रखिएगा। तो देखिए, कई सारे ऐसे उत्पाद थे जो यहाँ पर एक जिले के एक जिले के अलावा और भी जिले में शामिल थे। फॉर एग्जाम्पल कोदो कुटकी, तो आपने अभी तक याद कर लिया होगा। कोदो कुटकी जो है वो चार चार जिलों का एक जिला एक उत्पाद में शामिल है। अनूपपुर, मंडला, डिंडोरी, है ना, तो ये शामिल है। तो ऐसे करके यहाँ पर इनके उत्पादों की संख्या क्या हो गई, कम हो गई। तीन और जिले हैं, अभी वो एक जिला एक उत्पाद में शामिल नहीं है, याद रखिएगा। तो अड़तीस उत्पाद कुल बावन जिले में हमने दिए हैं, है ना। तो अब ध्यान दीजिएगा, उनमें से कुछ है जो हमको बड़ा कंफ्यूज करते हैं। कंफ्यूज इस वे में करते हैं कि कम जिलों को शामिल किया गया है जीआई टैग की श्रेणी में या कम जिलों को जीआई टैग दिया गया है। जितने दिए गए हैं ना, बस यही वाले कंफ्यूज करेंगे, बाकी तो आपको याद हो गए होंगे। कितने? तो ये अठारह। बाकी आपको कुछ नहीं है, एक जिला आएगा उसके एक ही उत्पाद का नाम लेना है। लेकिन यहाँ पर कंफ्यूजन क्या होता है, एक जिले के सामने दो दो उत्पाद है। तो कई बार ऑप्शन में ऐसे तो दूर से देखोगे ना तो याद हो जाएगा, लेकिन जब क्वेश्चन सॉल्व करने जाते हैं ना तो फॉर एग्जाम्पल मुरैना में निम्नलिखित में से किसे एक जिला एक उत्पाद में शामिल किया गया है, ऐसे करके आता है, और ऑप्शन में पक्का गजक और सरसों उत्पाद दोनों है। आपने हड़बड़ाहट में जल्दी जल्दी में टिक कर दिया गजक। गजक गलत नहीं था, है ना। गजक यहाँ पर मुरैना का बहुत फेमस उत्पाद है, लेकिन याद रखिएगा वो एक जिला एक उत्पाद में शामिल नहीं है, वो जीआई टैग में शामिल है। तो ऐसे प्रश्न यहाँ पर जब आपने टेस्ट सीरीज लगाया होगा तो कुछ गलत हो जाते हैं, तो देखिएगा इसको हम याद रखते हैं कुछ बड़े आसान तरीके से। ध्यान दीजिए, सबसे पहले उन जिलों को याद कर लो जिनके जीआई टैग और एक जिला एक उत्पाद बिल्कुल सेम है। फॉर एग्जाम्पल अशोकनगर। अशोकनगर की जो चंदेरी साड़ी है, सबसे पहले आपको याद ही होगा कि इसी को जीआई टैग दिया था, ये जीआई टैग में भी शामिल है और एक जिला एक उत्पाद में भी शामिल है, तो इसमें एक ही नाम याद रखना है। छिंदवाड़ा का संतरा जो है वो जीआई टैग में भी शामिल है और संतरा उत्पाद जो है वो एक जिला एक उत्पाद में शामिल है। धार के बाघ प्रिंट जीआई टैग भी दिया गया, ओडी उत्पाद ओडीओपी में भी शामिल है। रीवा का सुंदरजा आम यहाँ पर जीआई टैग और ओडीओपी दोनों में शामिल है। उज्जैन का बटिक प्रिंट, ठीक है, दोनों में शामिल है। और झाबुआ का कड़कनाथ मुर्गा, ये जीआई टैग और ओडीओपी दोनों में दोनों में शामिल है। अब इसके बाद देखिएगा अलग अलग जाते हैं, कैसे जाते हैं, इनकी हमने श्रेणी बना ली। सरबती गेहूं जो है वो दो जिले को एक जिला सॉरी जीआई टैग दिया गया है। कौन कौन से? विदिशा और सीहोर आजू बाजू में है, लेकिन इनके ओडीओपी अलग अलग है। विदिशा में कृषि उपकरण जो बनाए जाते हैं उनको एक जिला एक उत्पाद में बढ़ावा मिल रहा है या शामिल किया गया है। और सीहोर के बड़े फेमस हैं लकड़ी के खिलौने, यहाँ लकड़ी के खिलौने बनाने के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है या एक जिला एक उत्पाद में शामिल किया। याद हुआ? विदिशा और सीहोर का जीआई टैग सेम है सरबती गेहूं, लेकिन एक जिला एक उत्पाद अलग अलग है। ठीक है, कंफ्यूजिंग पॉइंट मिटा। अब दतिया का देखो, दतिया में बेल मेटल वियर जो है वो एक जिला एक उत्पाद में नहीं शामिल है, बल्कि किसमें शामिल है? जीआई टैग में। और एक जिला एक उत्पाद में शामिल किया गया है गुड़। इसी के साथ याद करो, टीकमगढ़ का जीआई टैग भी बेल मेटल वियर है, लेकिन इसका एक जिला एक उत्पाद क्या है? अदरक।
बात समझ में आई? तो ये दोनों एक साथ याद कर लो। अब डिंडोरी का देखिएगा, डिंडोरी का गोंडी चित्रकला और लोह शिल्प जो है वो एक जिला एक उत्पाद में, सॉरी वो जीआई टैग दिया गया है दो दो चीजों को। डिंडोरी का जीआई टैग दिया गया है गोंडी चित्रकला को और लोह शिल्प कला को, लेकिन यहाँ पर कोदो कुटकी जो है वो एक जिला एक उत्पाद में शामिल है। कोदो कुटकी को याद रखना, चार जिलों को एक जिला एक उत्पाद के अंतर्गत कोदो कुटकी शामिल है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे तो रतलाम, रतलाम को भी दो चीजों के लिए जीआई टैग दिया गया है। पहला सेव, रतलामी सेव, और ये बिल्कुल अच्छे से याद रखिएगा यहाँ पर आ, रियावन लहसुन 2024 में एक जिला एक उत्पाद में शामिल की गई है, लेकिन सॉरी रियावन लहसुन जो है वो जीआई टैग में 2024 में शामिल की गई है, लेकिन जो है एक जिला एक उत्पाद में सेव शामिल है, ठीक है। इसका सेव जो है वो एक जिला एक उत्पाद में भी शामिल है। अब देखिएगा ग्वालियर की कालीन को जीआई टैग दिया, लेकिन ओडीओपी में या एक जिला एक उत्पाद में सेंट स्टोन टाइल्स शामिल की गई है। सेम वैसे ही इंदौर के जो चमड़े के खिलौने हैं उन्हें जीआई टैग दिया गया है, लेकिन एक जिला एक उत्पाद में आलू उत्पाद या शुगर फ्री आलू को शामिल किया गया है, ठीक है। जबलपुर का जीआई टैग पत्थर शिल्प है, लेकिन मटर प्रोडक्ट जो है वो एक जिला एक उत्पाद में शामिल है। मुरैना की गजक को जीआई टैग दिया, लेकिन सरसों उत्पाद जो है वो एक जिला एक उत्पाद में शामिल किया गया है। सेम वैसे ही खरगोन की महेश्वरी साड़ियां जो हैं वो जीआई टैग में है और मिर्च प्रोडक्ट जो है वो एक जिला एक उत्पाद में है। रीजन खरगोन में सबसे बड़ी मिर्च की मंडी लगती है, अगर आपको पता होगा, ठीक है। और लास्ट बालाघाट का चिन्नौर चावल और वारासिवनी की हैंडलूम साड़ियां जो है इन्हें जीआई टैग दिया गया है और उसमें से एक चिन्नौर चावल जो है उसे यहाँ पर एक जिला एक उत्पाद में शामिल किया गया है। तो देखना बालाघाट में भी दो प्रोडक्ट को दिया, रतलाम में भी दो प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया, उसमें से एक को ओडीओपी में शामिल कर लिया। सेम वैसे ही चिन्नौर चावल जीआई टैग में भी है और ओडीओपी में भी है, ठीक है। तो ये एक बड़ा कंफ्यूजिंग पॉइंट है बेटा, आपको ये अभी समझ नहीं आ रहा है, जब आप अलग अलग पढ़ते हो तो ऐसा लगता है कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। बाकी आपने तिरपन जिले के एक जिला एक उत्पाद जो है मुझे लगता है बहुत अच्छे से याद कर लिए होंगे, ठीक है। लेकिन ये जो 18 है इनमें आप थोड़ा सा मुझे लगता है कंफ्यूजन का सामना कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ ऑप्शन में आपको जीआई टैग का भी ऑप्शन मिलेगा और एक जिला एक उत्पाद का भी मिलेगा, तो उसमें कोई कंफ्यूजन ना रहे, इसीलिए इस चीज को याद रखिएगा। बाकी आ, मैं आपको बता ही चुकी हूँ, ये तो आपको याद ही रखना है। फॉर एग्जाम्पल ये तीन जिलों में एक जिला एक उत्पाद अभी फिलहाल नहीं है, लेकिन बाकी के बावन जिले के अड़तीस जिला उत्पाद आपको याद होंगे, जिसमें से जो अठारह के कंफ्यूजन है वो मैंने आपको बता दिए, और उन अठारह में से भी जो छह है इनमें एक जिला एक उत्पाद और जीआई टैग सेम है, है ना। तो बस इतने से बचे तो इतने से को याद कर लेंगे तो आपका यहाँ पर प्रश्न जो है वह सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें से एक प्रश्न बनना तय है। इसके अलावा आपको कौन सी चीजों में कंफ्यूजन है फटाफट बता दे, तो मैं कोशिश करूंगी उस कंफ्यूजन को दूर। बहुत बहुत धन्यवाद। Wish you are very all the best. अच्छे से तैयार करो, तैयारी करो, सब अच्छा होगा।